ये देखिए, ये बहुत ही सुंदर बने हैं, बहुत ही क्रिस्पी भी ये है और खाने में भी बहुत टेस्टी बने हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे केले के भजिए। इसे हम व्रत के पकौड़े भी बोल सकते हैं। जब भी हमारा व्रत होता है तो हम सोच में पड़ जाते हैं कि आज क्या बनाएं। अगर आप भी मेरी तरह साबूदाना का और कुट्टू की रोटी खाकर बोर हो चुके हैं तो चलिए आज बनाते हैं व्रत की एक नई रेसिपी। लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज हमारे पेज को फॉलो करें। तो चलिए शुरू करते हैं केले के भजिए बनाना। भजिए बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कच्चे केले लिए हैं, इनका मैंने छिलका उतार दिया है। अब हम इनको कट करेंगे। इस तरह से मैं इनको कट कर लूंगी। ये केले के पीसेस को मैंने कट कर लिया है। अब मैं इनको एक बॉल में डाल के इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पांच मिनट के लिए रखूंगी। इससे इसमें जो चिकनाई होती है वो निकल जाएगी। इस तरीके से पानी डालकर इसको हम पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे। लगभग पांच मिनट हो गए हैं। अब इन केलों में से हम पानी को निकाल देंगे। ये मैंने केले में से पानी निकाल लिया है और साथ में दो आलू को सेम साइज का कट किया है। अब मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें मैं डालूंगी कटे हुए आलू, ये कटे हुए केले और साथ में ये दो कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को मैंने इस साइज का काट लिया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी कुट्टू का आटा। आप चाहें तो सिंगाड़े का आटा भी यूज कर सकते हैं। इन सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी सेंधा नमक। ये हम स्वाद के अनुसार डालेंगे और साथ में मैं इसमें मिलाऊंगी लाल मिर्ची। लाल मिर्ची आप टेस्ट के अनुसार कम या ज्यादा कर सकते हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। ये सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाऊंगी। पानी हमें ज्यादा नहीं मिलाना है और एक साथ बिल्कुल नहीं मिलाना है। थोड़ा सा डालेंगे, उसको हम मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें लगभग वन फोर्थ कप जितना पानी लगा है। ये देखिए, ये इतना गाढ़ा हमें चाहिए होगा। अब हम चलते हैं गैस की तरफ और भजियों को तलते हैं। भजिए तलने के लिए मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है। तेल गरम हो गया है। अब हम इनको हाथों से तलेंगे। इस तरह से हाथ में मैं थोड़ा सा पोर्शन लूंगी और इसको ऐसे कढ़ाई में हम डाल देंगे। इसको हम थोड़ी-थोड़ी दूरी पर डालेंगे और लो मीडियम फ्लेम पे हम इसको तलेंगे।
ये कढ़ाई में मैंने भजिए डाल दिए हैं। एक बार में हमें उतने ही डालने हैं जितने कढ़ाई में आएंगे। अभी हम इसको नहीं छेड़ेंगे, ये नीचे से तल के थोड़ा ऊपर आ जाएंगे, ये अपने आप तैरने लगेंगे। उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। ये थोड़े थोड़े तैर के अपने आप ऊपर आ गए हैं। अब इसको हम टर्न कर लेते हैं। ये सभी भजियों को मैंने टर्न कर लिया है। अब दूसरी साइड से भी इसे हम तलने देंगे। ये देखिए, सभी भजिए बनकर तैयार हो गए हैं। अब इनको मैं प्लेट में निकाल लूंगी और बाकी बचे हुए भजिए भी हम इसी तरह से तल लेंगे। ये सभी भजिए बनकर तैयार हो गए हैं। ये देखिए, ये बहुत ही सुंदर बने हैं, बहुत ही क्रिस्पी भी ये है और खाने में भी बहुत टेस्टी बने हैं। ये व्रत में खाने की एक नई और टेस्टी रेसिपी है। आप ये रेसिपी जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इसे फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें। तो चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.